दोस्तो एकनाज सिंदे और राजू पाटिल ये दोनों ही महाराष्ट के ही नहीं बलकि पूरे देश के सबसे फेमस नेता हैं जहां एक तरफ एकनाज सिंदे महाराष्ट के मुख मंत्री हैं तो वहीं पर राजू पाटिल महाराष्ट नो निर्मार सेना से विदायक हैं तो चलिए देखते हैं इन दोनों में ही किसके पास सबसे तगड़ी कारे हैं तो चलिए सबसे पहले CM1 ना सिंदे की कारों शुरू करते हैं नमबर चार पर है Ford Endeavor यह इनके कलेक्शन की सबसे सस्ती कार है जो कि 2.8 लिटर 4 सिलिंडर डियल एंजन से लैस आती है इस कार की टॉप स्पीड 180 किलो मिटर परार है और इस कार की इंडियन मार्केट में कीमत 38 लाग रुपाय है जो कि अफ्रोडल करने के लिए काफी सही कार मानी जाती है नमबर तीन पर है Mercedes Benz GLS 350D यह एक लगजरी SUV कार है जो कि 3 लिटर V6 डियल एंजन से लैस आती है इस कार की टॉप स्पीड 222 किलो मिटर परार है और इस कार की इंडियन मार्केट में कीमत 95 लाग रुपाय है नमबर दो पर है Toyota Land Cruiser यह Toyota की सबसे ज़्यादा बिखने वाली SUV कार है इस कार की टॉप स्पीड 200 किलो मिटर परार है और इस कार की कीमत 1 करोड 30 लाग रुपाय है नमबर एक Lexus LX 5780 यह इनके कलेक्शन की सबसे महंगी कार है जो कि 5.7 लिटर V8 डीजल इंजन के साथ आती है जो की बहुत दमदार इंजन है 210 की टॉप स्पीड से दोड़ सकती है और इस कार की इंजन मार्केट में कीमत 2 करोड रुपाय है यह लगजरी के मामले में टॉप अब दा लाइन है चलिए दोस्तों आप राजू पाटिल की कार्स पर नजर डालते हैं नमबर चार फोर्ड मस्टैंग यह एक अमेरिकन मसल कार है जो की 5 लिटर V8 पेट्रोल इंजन के साथ आती है इस कार की टॉप स्पीड 240 क्रिमीटर परार है जो की 0-100 की रपतार मातर 5.2 सेकेंड में इस कार की कीमत एक करोड रुपा है नमबर दो टोयोटा लेंड क्रूजर यह तो हर राजनेता की पहली पसंद है 3.5 लीटर V6 टुन टर्बो पेट्रोल इंजन आता है इस कार की कीमत एक करोड तीस लाग रुपा है जो कि ऑफ रोडिंग करने के लिए एक दमदार और 25 सिकेंड ने पहुंच जाती है इस कार की कीमत दो करोड पचास लाग रुपा है दोस्तों यह था सीम एक ना सिंदे और राजू बाटल का कार कंपेर्जन आपको किसकी कार सबसे जादा बेश्ट लगी अगर आप नभी तक राहूल गांधी और पीम मोदी जी का कार कंपेर